हे गाइस, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में आप ये जानेंगे कि pregnancy में नींद से क्या एक गर्भवती महिला पता लगा सकती है होने वाला जो बच्चा है वो बॉय होगा या गर्ल होगी। आज इस वीडियो के अंदर आप ये भी जानने वाले हैं कि pregnancy में अगर नींद ना आए तो क्या करना चाहिए, कौन से टिप्स फॉलो करने चाहिए और कब डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। अगर आपको नींद बहुत ज़्यादा आती है तो क्या संकेत होता है, इस वीडियो में आप बहुत ही बारीकी से सब कुछ जानने वाले हैं। इसलिए अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम है, अगर आपको भी नींद नहीं आती है तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप हमारी इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें क्योंकि आपके एक लाइक से दोस्तों हमें बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है। और इसी तरह की और वीडियो, हेल्पफुल वीडियो देखना चाहते हैं ना pregnancy से रिलेटेड, तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पे दबा लें ताकि आपको इसी तरह की और वीडियो देखने को मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको ये बात बताते हैं दोस्तों कि pregnancy में नींद ना आने के क्या कारण हो सकते हैं। फिर आपको सब कुछ बताएंगे कि नींद ज़्यादा आने से क्या होता है और नींद अच्छी पाने के लिए क्या करना चाहिए और नींद से क्या पता किया जा सकता है होने वाला जो बच्चा है वो लड़का होगा या लड़की होगी। तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। देखिए, pregnancy में नींद ना आने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि दोस्तों ये चीज़ आपके हार्मोनल बदलाव के ऊपर भी डिपेंड होती है। साथ ही अगर आप बहुत ज़्यादा तनाव लेती हैं, बहुत ज़्यादा सोच विचार करती हैं, चिंतित बहुत ज़्यादा रहती हैं, स्ट्रेस बहुत ज़्यादा ले रही हैं pregnancy में, तो इससे भी आपको नींद न आने की बीमारी हो सकती है, ठीक है। तो तभी कहते हैं कि pregnancy में तनाव से दूर रहना चाहिए, टेंशन फ्री रहना चाहिए, हैप्पी रहना चाहिए ताकि बच्चे पे बुरा असर ना पड़े, ठीक है। तो आपको खुश रहना है, तनाव से दूर रहना है ताकि आपको नींद अच्छे से आने लगे, ठीक है। दूसरा रीज़न ये भी हो सकता है कि अगर आप पेट भर के बहुत ज़्यादा खा लेंगी तो इससे आपको कब्ज, एसिडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है, पेट संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। इकट्ठा पेट भर के खा लेने से हजम करने में भी दिक्कत होती है और साथ ही नींद ना आने की प्रॉब्लम हो सकती है। तो इकट्ठा खाने से आपको pregnancy में बचना है। जब भी आप खाना खाएं तो आपको थोड़ा वॉक कर लेना है, टहल लेना है 25 से 30 मिनट तक। इससे आपको पेट संबंधी समस्याएं नहीं होगी और नींद की प्रॉब्लम भी आपको नहीं होगी, ठीक है। साथ ही अगर आप मोबाइल यूज़ ज़्यादा करती हैं, बहुत ज़्यादा देर तक जागती रहती हैं, मोबाइल चलाती रहती हैं pregnancy के टाइम पर, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, जब मोबाइल ज़्यादा देर तक चलाती रहती हैं गर्भवती महिलाएं, तो इसका सीधा इफेक्ट आपकी आंखों पे पड़ता है, जिससे आपको नींद ना आने की प्रॉब्लम हो जाती है, आपको नींद नहीं आती है। तो ये सारे रीज़न हो सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा आपको नहीं करना है, ज़्यादा देर तक मोबाइल टीवी का यूज़ नहीं करना है, टाइम से सोना है, ठीक है। दिन में 2 घंटे निकालिए, आराम कीजिए और हो सके तो दिन में भी आप 2 घंटे सोई, सोने की कोशिश कीजिए। टाइम से आपको सोना है, ठीक है। ज़्यादा लापरवाही बिल्कुल ना करें, आप ज़्यादा देर रात्रि तक नहीं जागना है आपको pregnancy में, इस बात का आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ कि pregnancy में अच्छी नींद पाने के लिए क्या करना चाहिए। तो टेंशन फ्री तो आपको रहना ही है, साथ ही हेल्दी डाइट लेनी है और बाहर की चीज़ें नहीं खानी है, ठीक है। और आपको जब भी सोती है ना तो आपको गुनगुना दूध पीकर ही सोना है, इससे आपको बहुत अच्छी नींद आएगी। जब भी आप सोने जाती हैं, खाना खाने के दो ढाई घंटे का गैप करिए, उसके बाद थोड़ा दूध पीजिए एक गिलास, और गुनगुना होना चाहिए, हल्का गुनगुना दूध पिएगी ना तो इससे आपको बहुत अच्छी नींद आएगी, ठीक है। तो आपको ये काम करना है। साथ ही दोस्तों, जब आपको नींद की प्रॉब्लम होती है तो आप हल्की आवाज़ में जो आपको म्यूज़िक अच्छा लगता है वो म्यूज़िक आप सुनिए, तो इससे भी नींद अच्छी आती है। अगर ये सब करने के बाद भी आपको नींद नहीं आती है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, या फिर पेट में दर्द बना रहता है, सिर में दर्द बना रहता है, टांगों में दर्द की समस्या रहती है, ये सारी प्रॉब्लम हो रही है, तो तुरंत आप अपने डॉक्टर की सलाह लें, बिल्कुल भी देरी ना करें, ठीक है। सबसे सबसे ज़रूरी सलाह यही होती है कि कोई भी प्रॉब्लम हो रही है pregnancy में तो बिना डॉक्टर की परमिशन से मेडिसिन का यूज़ नहीं करना है, तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी है, यानी कि आपको हॉस्पिटल जाके डॉक्टर को दिखाना है, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है। अब मैं आपको बताती हूँ नींद ज़्यादा आना pregnancy में क्या संकेत देता है। देखिए, pregnancy में अगर आपको नींद ज़्यादा आ रही है तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अच्छा है, ठीक है। लेकिन फिर भी आपको बहुत पूरे दिन रात सोना ही सोना नहीं है, ऐसा भी आपको नहीं करना है। टाइम से सोना है लेकिन पूरे दिन भी नहीं सोना है, ठीक है। इससे बच्चे को परेशानी हो सकती है और आपको भी दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो आपको आठ आठ घंटे से लेकर नौ घंटे बहुत हो गया सोना pregnancy में, ज़्यादा भी आपको नहीं सोना है, ठीक है। आलस ज़्यादा आ रहा है आपको तो पूरे दिन मत सोइएगा। सात आठ घंटे की नींद बहुत होती है, ज़्यादा से ज़्यादा आप नौ दस घंटे की नींद कर सकती हैं, इससे ज़्यादा मत सोइएगा। तो इससे बच्चे को प्रॉब्लम होती है और बच्चे का जो विकास होता है उसमें कहीं ना कहीं दिक्कत आती है, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब मैं आपको दोस्तों ये बताती हूँ कि pregnancy में कैसे लेटना चाहिए ताकि नींद अच्छे से आए। तो अच्छी नींद पाने के लिए हमेशा आपको लेफ्ट पोजीशन में लेटना चाहिए। लेफ्ट पोजीशन में लेटने से क्या होता है, बच्चे को ऑक्सीजन भरपूर मात्रा में मिलती रहती है, उसे सांस लेने में दिक्कत नहीं होती है। अगर आपकी pregnancy का तीसरा तिमाही लग गया, यानी कि सातवां आठवां नौवां महीना स्टार्ट हो गया है, तो आपको लेफ्ट पोजीशन में ज़्यादा लेटना चाहिए, इससे भी आपको अच्छी नींद आएगी, ठीक है। तो अब मैं आपको ये भी बताती हूँ कि क्या नींद से पता लगाया जा सकता है होने वाला जो बच्चा है वो लड़का होगा या लड़की होगी। देखिए देख दोस्तों, नींद से हंड्रेड परसेंट ये पता नहीं लगाया जा सकता जो होने वाला बच्चा है, बेबी है, वो लड़का होगा या लड़की होगी, क्योंकि ये कुछ रीजनों की वजह से भी होता है और हमारी बॉडी हमारे हार्मोन्स के ऊपर भी डिपेंड होता है। तो नींद से Baby Boy और बेबी गर्ल का कोई भी लेना देना नहीं है, क्योंकि इसका कोई साइंटिफिकली प्रूफ नहीं है। मैं आपको रीजन भी इसीलिए बताती हूँ ताकि आपके डाउट क्लियर हो सके, ठीक है। कोई भी लक्षण लड़का और लड़की होने का हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करता है, मैं आपको क्लियर कर दे रही हूँ, ठीक है। तो होप करते हैं आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो गए होंगे। अगर हमारी इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी मदद मिलती है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और शेयर करना भी बिल्कुल भी ना भूलें। इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye, जय हिंद।